हाय iPhone XR users, इस वीडियो में आपका बहुत ही ज़्यादा स्वागत है। आज की वीडियो में मैं iPhone XR के बारे में बात करूंगा जो iOS 18 के ऊपर रन कर रहा है। सो, अभी के लिए आप देख सकते हो मैंने अपना फ़ोन iPhone 14PRO की हाउसिंग कस्टम हाउसिंग में कन्वर्ट कर रखा है, जो कि 14 Pro है, बन रखा है। सो, अभी के लिए मैं आपको दोस्तों आ, बता दूं कि जो मेरे फ़ोन की बैटरी है ना वो बहुत वर्स्ट परफॉर्म कर रही है, बहुत ख़राब परफॉर्म कर रही है। फ़ोन मेरा 50% पर चार्ज मैंने रात को छोड़ा था और अभी मैं सुबह उठ के देख रहा हूँ कि 17% पर है फ़ोन। यहाँ पर गाइज आप भी चेकआउट कर सकते हो, मेरी बैटरी हेल्थ जो फ़ोन की है ना वो 78% है। हो सकता है कि मेरे फ़ोन की बैटरी ख़राब हो, लेकिन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये अपने स्टैट्स कि क्या आपके केस में भी ये सेम ऐसा ही हो रहा है। मेरे केस में सिर्फ वाईफाई कनेक्टेड है, सिम कार्ड इस फ़ोन में नहीं है, लेकिन आप देख सकते हो सेलुलर के नीचे बैटरी वाले सेक्शन पर चलते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जो बैटरी का स्टैट है वो कैसे ड्रॉप कर रहा है, राइट। सो वो जो है ना ये battery drain stand by mode में है। सो गाइज़ अगर आपको आ, आपके केस में ये प्रॉब्लम नहीं आ रही तो कमेंट सेक्शन में बताना, फिर मेरे फ़ोन की बैटरी ही ख़राब है, फिर मैं बैटरी रिप्लेस कर दूंगा। सो, आपके लिए मैं वीडियो लेके आऊँगा कि आप बिना मैसेज लिए, बिना इंपॉर्टेंट बैटरी मैसेज लिए कि ये एप्पल का सर्विस पार्ट नहीं है, ये जेन्युइन पार्ट नहीं है, वो बैटरी कैसे चेंज करनी है, मैं वो वीडियो लेके आऊँगा। सो, आप जस्ट कमेंट सेक्शन में बताओ। सो, अभी के लिए आप देख सकते हो मेरी बैटरी हेल्थ 78% है। मैं कुछ ज़्यादा हैवी यूजेस नहीं कर रहा मेरे फ़ोन में। ऐप्स देख सकते हो जस्ट कुछ little bit V N video editor और व्हाट्सएप और कुछ फ़ोन कॉल्स और FaceTime video calls, that's it, right. So सिर्फ यही चार पांच चीज़ें मैं यूज़ कर रहा हूँ और फ़ोन जो है ना वर्स्ट परफॉर्म कर रहा है बैटरी के मामले में। और iPhone XR के ऊपर iOS 18 जो है ना वो क्वाइट लैगी फील करता है। मैं आ, ये प्रॉब्लम मैंने सिर्फ अपने फ़ोन में ही नहीं बल्कि दूसरे iPhone XR में भी देखने को आ, लाइक देखने को मिली है ये मेरे को ये इशू। सो, आपके केस में iOS 18 अगर आपने नहीं इंस्टॉल किया और आप नहीं चाहते कि मेरा फ़ोन लैगी हो जाए, आई मीन आपका फ़ोन, सो दोस्तों आप अपने फ़ोन को iOS 18 के ऊपर अभी प्लीज़ ना अपडेट करना, क्योंकि अभी जो है ना आ, लाइक अभी मैं कुछ ज़्यादा फ़ोन यूज़ नहीं कर रहा हूँ, सो फ़ोन अभी कूल डाउन है, लेकिन जैसे फ़ोन थोड़ा सा वार्म होगा इसकी स्टटरिंग स्टार्ट हो जाती है, फ़ोन लैग करता है, फ़ोन की स्क्रीन काइंड ऑफ जैसे मैं बैटरी वाला सेक्शन ओपन करूँ सो कम से कम तो दो सेकंड लेके फिर बैटरी वाला सेक्शन ओपन होगा। सो ऐसी चीज़ें जो है ना वो फ़ोन को स्लो कर रही हैं। सो जैसे अभी मैं मोशन वाले वॉलपेपर, मोशन वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, सो आप देखना कि एटलीस्ट अ सेकेंड लेके मूव करता है। सो यहाँ पर देख सकते हो फ़ोन जो है ना अभी इस बार क्वाइट गुड चला, लेकिन कभी-कभी जो है ना ये फ़ोन काफ़ी स्लो परफॉर्म कर रहा है। I don't know अभी क्यों चल रहा है, वीडियो बना रहा हूँ मैं तो अभी शानदार परफॉर्म कर रहा है, राइट। सो फ़ोन जो है ना हर एक ऑप्शन को क्लिक करते वक्त एटलीस्ट एक दो सेकंड लेता है, जब हीट हो जाएगा तब तो और इसकी परफॉर्मेंस वर्स्ट हो जाएगी। iOS 18 XR के ऊपर जो है ना वो उसकी एज दिखा रहा है। I don't know कि एप्पल ने ये इंटेंशनली अपने फ़ोन को स्लो किया है कि फ़ोन के यूज़र्स जो है ना वो अब नए फ़ोन्स की तरफ अपग्रेड करें, नए एप्पल के फ़ोन्स बाय करें, 16 सीरीज़ बाय करें। So literally I think so कि एप्पल ये चीज़ करता है, that's why जो है ना uh, वो फोर्स करता है यूज़र्स को नए फ़ोन्स बाय करने के लिए। सो, दोस्तों अभी मैं रिकमेंड करूँगा कि iPhone XR को अपडेट ना करना iOS 18 के ऊपर। सो, जैसे ही नए नए अपडेट्स आएंगे मैं iPhone XR के ऊपर इंस्टॉल करूंगा और आपको मैं अप टू डेट रखूंगा कि ये ये फीचर नया आया है और अब जो है ना परफॉर्मेंस सही हो रही है या अब और वर्स्ट हो गई है। सो it's totally depend कि एप्पल अगले आने वाले सॉफ्टवेयर अपडेट्स में क्या करता है। सो दोस्तों आप वेट कर सकते हो उन सॉफ्टवेयर अपडेट्स का अगर आप फ़ोन को ख़राब नहीं करना चाहते और अपनी मनी वेस्ट नहीं करना चाहते। So this was the video, कैसी लगी do let me in the comment section. Thanks for watching, thank you so much.